बच्चन परिवार की बहू नहीं है एश्वर्या ससूर अमिताब ने एश को कभी नहीं दिया घर की बहुरानी का दर्जा सास जया ने खुद किया था अमिताब एश की बॉंडिंग का खुलासा जी हाँ, खुद जया बच्चन ने घर की बहु एश्वर्या राय को लेकर ये खुलासा किया था कि उनके पती यानि के सदी के महानायक अभिताब बच्चन ने कभी भी एश्वर्या को अपने घर की बहु नहीं माना है जसा कि सब जानते हैं कि सोशल मीडिया यूजर्स ने बच्चन परिवार के आपसी रिष्टों को तार-तार कर रखा है बीते साल से ही नेटिजन्स ये अंदाजा लगा रहे हैं कि एश्वर्या राय और अभिशेक बच्चन की शादी शुदा जिंदगी बेहत बुरे दौर से गुजर रही है सास जया और ननत शुएता के साथ एश्वर्या की खटपट कासर पती-पत्नी के रिष्टे पर भी पड़ा है बावजूद इसके बिगबी के अंगना में चल रहे पारिवारी कलेश को लेकर आए दिन कोई ना कोई खबर सुर्ख्यों में छा जाती है और अब एश्वर्या के पती अभिशेक और ससुराल वालों के साथ मनमुटाव की खबरों के बीच चर्चा में छाया है जया बच्चन का वो बयान जिसमें उन्होंने खुलासा किया था कि अमिताब बच्चन ने कभी भी एश्वर्या को अपने घर की बहू नहीं माना है बलकि अमिताब ने हमेशा ही एश्वर्या को बेटी का दर्जा दिया है एश्वार्या ने बिगबी की जिंदगी में उस खाली पन को भरा था जो की बेटी श्वेता के शादी होने से बन गया था यही वज़ा है कि बिगबी एश्वार्या को बहु नहीं बलकि बेटी की तरहा ट्रीट करते हैं यह खुलासा खुद जया बच्चन ने करण जोहर के शो कौफे वेत करण में किया था तब उन्होंने खुलासा किया था कि जब उनकी बेटी श्वेता बच्चन शादी करके घर से विदा हो गई तो अमिताब बच्चन को अपनी जिंदिगी में एक खाली पन महसूस होने लगा था उन्हें हमेशा से एक बेटी की चाहत थी जो एश्वार्या के घराने पर पूरी हुई अमिताब हमेशा ही एश्वार्या को अपनी बेटी मानते हैं बहु नहीं जैवच्चन की इन बातों से साफ था कि अमिताब और एश्वार्या भले ही रिष्टे में ससुर बहु हो लेकिन दोनों बाप बेटी का रिष्टा शेयर करते हैं बतादे कि अमिताब एश्वर्या ने खा की ये क्या हो रहा है और बंटी वबली जैसी फिल्मों में स्क्रीन स्पेस शेयर किया है एश्वर्या को बच्चन परिवार की संसकारी बहु के तौर पर जाना जाता है हाला कि अब एश्वर्या और अभिशेक के अलगाव की खबरों ने फैंस के दिलों की धड़कने बढ़ाई हुई है इन खबरों को हवा अनंत अमबानी और राधिका मर्चंट की शादी में मिली थी जब बच्चन परिवार यूँ बिखरा नजर आया था अमबानी वेडिंग में एश्वर्या ससुराल वालों से अलग बेटी आराधिया को साथ लेकर पहुची थी